हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? ये तो बहुत अच्छी बात है कि हम लोग प्रतिदिन सुबह नौ बजे से दस बजे अपनी कॉपी और कलम के साथ Mera Doordarshan Mera Vidyalay कार्यक्रम देखने के लिए तैयार रहते हैं, जहां क्लास छः से आठ की पढ़ाई होती है और साथ साथ कुछ अन्य रोचक जानकारियां भी हमें मिलती हैं। कार्यक्रम में बताई जा रही इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को हम नोट भी करते हैं ताकि बाद में उनका रिवीजन कर सकें। और हाँ बच्चों, एक बात और, हम लोग जो भी चीज़ें Mera Doordarshan Mera Vidyalay कार्यक्रम में सीखते हैं उसका अध्ययन अपनी किताब में ज़रूर करें। इससे उन चैप्टर्स को हम पूरी तरह समझ पाएंगे। तो बच्चों, आज हम लोग सबसे पहले सुनेंगे बापू की पाती, जिसमें हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के जीवन प्रसंग से जुड़ी बातों को सुनकर प्रेरणा पाते हैं। उसके बाद हम लोग पढ़ाई करेंगे गणित की, जिसमें सबसे पहले क्लास छः में जिस चैप्टर का अध्ययन करेंगे उसका नाम है उचित भिन्न, विषम भिन्न, मिश्रित भिन्न। उसके बाद क्लास सात में बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन के बारे में समझेंगे। फिर क्लास आठ में समझेंगे घातांक के नियम के बारे में और अंत में जानेंगे कि इंस्पायर अवार्ड क्या है और इसमें कैसे भाग लिया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की गणित की क्लास Mera Doordarshan Mera Vidyalay के साथ।
बापू की कहानी, जिसमें हम बात करेंगे महात्मा गांधी के जीवन के बारे में। पिछली बार हमने यह जाना कि बापू की शादी जल्दी हो जाने की वजह से उनकी एक साल की पढ़ाई बिगड़ गई। बाद में उन्होंने खूब मेहनत करी, पढ़ाई में उनका मन लगने लगा, लेकिन व्यायाम करने से वो बचते थे। व्यायाम ना करने का नुकसान मोहन को उतना नहीं हुआ, पर एक दूसरी कमी की कीमत उन्होंने जीवन भर चुकाई, और वो थी बिगड़ी हुई लिखावट। उन्हें यह गलतफहमी हो गई थी कि साफ सुथरी लिखाई का शिक्षा से कोई लेना देना नहीं है। बड़े होने के बाद गांधी जी ने अपनी खराब लिखावट सुधारने की कई बार कोशिश करी, लेकिन बचपन की बिगड़ी आदत फिर ठीक नहीं हुई। उनका लिखा हुआ पढ़ना मुश्किल होता था। जब दूसरों के मोती के दानों जैसे साफ और सुंदर अक्षर दिखते, तब गांधी जी को पछतावा होता।
वो कहते थे, खराब अक्षर अधूरी शिक्षा की निशानी मानी जानी चाहिए। हर एक नवयुवक और नवयुवती मेरे उदाहरण से सबक ले और समझे कि अच्छे अक्षर विद्या का आवश्यक अंग है। लड़कपन के दो ही करीबी दोस्त मोहन को बात तक याद रहे। पहले ने उनका साथ इसलिए छोड़ दिया क्योंकि उनकी दोस्ती दूसरे से हो गई थी। ये दूसरा लड़का मोहन के मंझले भाई करसन दास का दोस्त था। दोनों की ही पढ़ाई में रुचि नहीं थी। दोनों बार बार फेल होकर मोहन की कक्षा में ही आ चुके थे। यह दोस्त दूर तक तेज़ी से दौड़ सकता था, ऊँचा कूद सकता था, लंबा भी कूद सकता था, दीवार चढ़ने में माहिर खेल कूद में प्रवीण और सजा या पिटाई सहज ही सह लेता था। मोहन का स्वभाव एकदम उल्टा, डरपोक, शरीर से दुर्बल, ना दौड़ते बनता, ना कूदते बनता, कोई डांट दे तो रो पड़ते, पिटाई सहना तो दूर की बात। दोस्त यह सब जानता था। जो कमियाँ हमें अपने आप में दिखती हैं, उन्हीं गुणों को हम दूसरों में खोजते हैं। मोहन अपने दोस्त से बहुत प्रभावित थे। दोनों ने स्टूडियो में जाकर के साथ में फ़ोटो भी खिंचवाई थी। माँ, बड़े भाई और कस्तूरबाई ने मोहन को समझाने की खूब कोशिश की। वो कहते थे कि तुम खराब संगत में पड़ गए हो, तुम्हें अपना ध्यान देना चाहिए। मोहन ने उन्हें भरोसा दिलाया। उन्हें बात जमी नहीं, पर फिर भी उन्होंने मोहन पे विश्वास किया। वो जो चाहते थे, उसे करने दिया गया। पर सच तो यह था कि मोहन अपने दोस्त के सम्मोहन में थे, जो सम्मोहन कई साल तक चला। उनका दोस्त कहता, हमारे बहुत से अध्यापक छिपकर मांस खाते हैं और शराब भी पीते हैं। राजकोट के बहुत से नामी गिरामी लोग भी और हमारे विद्यालय के कई छात्र भी। इसीलिए तो हम लोग कमज़ोर हैं, क्योंकि हम मांस नहीं खाते। अंग्रेज़ मांस खाते हैं, इसीलिए ताकतवर है। तभी तो उन्होंने हमें गुलाम बनाया हुआ है। अपने दोस्त की ये सब बातें सुनकर मोहन को लगने लगा था कि यही समाज सुधार है। मोहन का परिवार एकदम पक्का वैष्णव, शाकाहारी था, पर उनका मझला भाई करसन दास तो पहले से ही दोस्त के प्रभाव में मांस खाने लगा था। उनका दोस्त कहता, मुझे देखो, मैं मांस खाता हूँ, तुम्हारा भाई भी खाता है। हम दोनों तुमसे ज़्यादा बलवान हैं, हिम्मत वाले हैं, हमें किसी का डर नहीं लगता। मोहन भी अपने दोस्त के जैसे निडर और बलवान बनना चाहते थे। देश को आज़ाद तो करवाना ही था, समाज सुधार भी तो करना था। सो एक दिन दोनों चुपके से नदी किनारे वीराने में चले गए। दोस्त ही सारा सामान लेकर आया था और उसी ने मांस पकाया। मोहन ने पहले कभी मांस देखा तक नहीं था। उसके घर में किसी को ये बात पता नहीं थी।
मांस का स्वाद मोहन को चमड़े जैसा लगा। उन्हें उल्टी आने लगी तो थोड़ा सा खा के छोड़ दिया। उस रात बहुत तकलीफ़ हुई। जैसे ही नींद आती, उनको सपने में दिखता कि पेट में एक बकरी मिमिया रही है। वो चौंक कर उठते, फिर अपने आप को समझाते कि मांस खाना ज़रूरी है। दोस्त आसानी से हार मानने वाला नहीं था। वो तरह तरह के पकवानों में मांस मिला देता ताकि मोहन को भा जाए। यह सरकारी डाक बंगले में होता, जहाँ के बावर्ची को उसने पटा रखा था। ये सब साल भर तक चला। कोई पाँच छह बार मोहन ने चोरी छिपे मांस खाया। खर्चा हमेशा दोस्त ही उठाता था, क्योंकि मोहन के पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं होती थी। जब ऐसी दावत खाकर मोहन घर लौटते, तब भूखी नहीं बचती तो वो घर में झूठ बोलते। माँ पूछती कि खाना क्यों नहीं खा रहे? तो मोहन कहते, भूख नहीं है, पेट में गड़बड़ है। पर वो सोचते कि मैं ऐसे घर में कब तक धोखा देता रहूँगा। घर में झूठ बोलना उन्हें खराब लगता, इसलिए मांस खाने का अभ्यास उन्होंने टाल दिया और फिर सदा ही शाकाहारी रहे। लेकिन इस दोस्त का साथ और समय चला। कस्तूरबाई के बारे में भी इस दोस्त ने मोहन के कान भरे। वे अपनी पत्नी पर बेवजह शक करने लगे। कस्तूरबाई के पास मोहन की बदसलूकी सहने के अलावा कोई चारा नहीं था। मोहन के लिए दोस्ती कई तरह से भाग्य का कारण बन चुकी थी। वे इससे तभी छूटे जब उन्होंने अपने दोस्त को कुछ ऐसी खराब हरकतें करते देखा जिससे उन्हें धक्का लगा। आज के लिए इतना ही। अगली बार हम देखेंगे कि क्या हुआ था जब महात्मा गांधी ने चोरी की थी।
आज हम सीखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकार, उचित भिन्न, विषम भिन्न और मिश्रित भिन्न। आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हम एक मजेदार सवाल से। अगर आपको एक चॉकलेट दी जाए और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने के लिए कहा जाए तो हर व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। इसके लिए हमें चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगे, जिससे कि प्रत्येक व्यक्ति को एक भाग मिल सके। इस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति को तीन में से एक भाग, यानी कि एक तिहाई चॉकलेट मिलेगी। इस प्रकार की संख्या जो पूर्ण का कुछ भाग व्यक्त करती है, एक भिन्न यानी फ्रैक्शन कहलाती है। भिन्न अंश बटा हर के रूप में व्यक्त की जाती है। पूर्ण के सभी बराबर भागों की संख्या हर यानी डिनोमिनेटर और लिए गए भागों की संख्या अंश यानी न्यूमरेटर कहलाती है।
जैसा कि आप देख सकते हैं, इस भिन्न में अंश एक हर तीन से छोटा है। ऐसे भिन्न जिसका अंश हर से छोटा होता है, कहलाती है उचित भिन्न, यानी प्रॉपर फ्रैक्शन। एक बटे तीन के ही जैसे कुछ और उचित भिन्न है, जैसे तीन बटे पाँच, छह बटे सात इत्यादि। चलिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। क्या आप बता सकते हैं हम भिन्नों को संख्या रेखा पर कैसे व्यक्त कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। आपने सही सोचा। एक बटे तीन को संख्या रेखा पर व्यक्त करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएँगे। इनमें से पहला भाग होगा एक बटे तीन। इसी तरह तीन बटे पाँच के लिए इकाई दूरी के पाँच भाग करेंगे और इनमें से तीन भाग लेकर भिन्न तीन बटे पाँच व्यक्त करेंगे। इसी तरह हम छह बटे सात भी संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। इन सभी के संख्या रेखा पर निरूपण यानी रिप्रेजेंटेशन को देखते हुए आप ज़रूर समझ गए होंगे कि ये सभी भिन्न एक के बाई ओर होने के कारण एक से छोटे हैं और शून्य के दाई ओर होने के कारण शून्य से बड़े हैं। हम कह सकते हैं कि जब भी नीचे की संख्या यानी हर ऊपर की संख्या यानी अंश से बड़ी हो तो भिन्न का मान शून्य से बड़ा लेकिन एक से कम होता है। ऐसे भिन्न जिसका मान शून्य से एक तक होता है, एक उचित भिन्न होती है। अब मान लीजिए आपको पाँच चॉकलेट दी और इन्हें तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने के लिए कहा तो हर एक व्यक्ति को कितनी चॉकलेट मिलेगी? इसके लिए हमें प्रत्येक चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाने होंगे और प्रत्येक व्यक्ति को चॉकलेट का एक तिहाई भाग देना होगा। इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति के पास एक तिहाई चॉकलेट के पाँच भाग आएँगे। इसलिए हम कह सकते हैं कि हर एक व्यक्ति को पाँच बटे तीन चॉकलेट मिलेगी। इस भिन्न में पाँच अंश और तीन हर है। क्या यह एक उचित भिन्न है? विचार करें। आपने सही पहचाना, यहाँ अंश हर से बड़ा है, इसलिए यह एक उचित भिन्न नहीं हो सकती। ऐसे भिन्न जिनका अंश यानी न्यूमरेटर हर यानी डिनोमिनेटर से बड़ा होता है, कहलाती है एक विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। यदि आप एक भिन्न को एक बक्सा और उसमें मौजूद वस्तुओं के रूप में समझते हैं तो हर आपको बताता है कि एक बक्से में कितनी वस्तुएँ रखी जा सकती है, जबकि अंश आपको बताता है कि वास्तव में बक्से में कितनी वस्तुएँ हैं। विषम भिन्न का मतलब है कि बक्से की क्षमता से अधिक वस्तुएँ हैं, यानी कि इन वस्तुओं को रखने के लिए एक से अधिक बक्से आवश्यक है। कुछ और विषम भिन्न है, सात बटे दो, ग्यारह बटे तीन, सोलह बटे सात इत्यादि। आइए इन्हें भी संख्या रेखा पर निरूपित करें। सात बटे दो को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए पहले हम इकाई दूरी को दो बराबर भागों में बांटेंगे और सात भाग लेंगे।
इसी तरह ग्यारह बटे तीन को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए इकाई दूरी के तीन बराबर भाग बनाएँगे और इनमें से ग्यारह भाग लेंगे। इसी तरह सोलह बटे सात के लिए संख्या रेखा पर इकाई दूरी के सात बराबर भाग करेंगे और इनमें से सोलह भाग लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, इनमें से हर एक भिन्न एक के दाईं ओर है, इसलिए एक से बड़ी है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब भी बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश बटा के नीचे की संख्या यानी हर से बड़ी होगी तो ऐसी भिन्न का मान एक से बड़ा होता है। ऐसी सभी भिन्न विषम भिन्न कहलाती है। पाँच चॉकलेट को तीन लोगों में बराबर रूप से बांटने का एक और तरीका भी है। पहले हम प्रत्येक व्यक्ति को एक चॉकलेट देंगे और बची दो चॉकलेटों में से हर एक के तीन भाग बनाकर इनमें से प्रत्येक व्यक्ति को दो भाग देंगे। इस तरह से प्रत्येक व्यक्ति के पास एक पूर्ण चॉकलेट है और तीन में से दो भाग है। इसे हम एक सही दो बटे तीन इस प्रकार व्यक्त करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस भिन्न में एक पूर्ण संख्या यानी होल नंबर है और एक उचित भिन्न है। ऐसे भिन्न जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचित भिन्न होती है, कहलाती है एक मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन। एक सही दो बटे तीन के अलावा मिश्रित भिन्न के और उदाहरण है एक सही एक बटे दो दो सही एक बटे चार, तीन सही तीन बटे पाँच इत्यादि। तो आज हमने सीखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकार। आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित उदाहरण। निम्नलिखित में से उचित भिन्न यानी प्रॉपर फ्रैक्शन, विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन और मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन पहचानिए। जब भी बटा के नीचे की संख्या यानी हर बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश से बड़ी होती है तो यह एक उचित भिन्न होती है। इस भिन्न का मान शून्य से बड़ा लेकिन एक से कम होता है। दी संख्याओं में तेईस बटे पच्चीस और तेरह बटे उन्नीस उचित भिन्न है। इसी तरह क्या आप बता सकते हैं जब बटा के ऊपर की संख्या यानी अंश बटा के नीचे की संख्या यानी हर से बड़ी होती है तो कौन सी भिन्न होती है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, यह एक विषम भिन्न होती है। इस भिन्न का मान एक से बड़ा होता है। दी संख्याओं में तेरह बटे सात और सत्रह बटे चौदह विषम भिन्न है। इसी प्रकार ऐसे भिन्न जिसमें एक पूर्ण संख्या और एक उचित भिन्न होती है कहलाती है एक मिश्रित भिन्न। इस तरह से दी संख्याओं में एक सही तीन बटे आठ और पांच सही बारह बटे सत्रह मिश्रित भिन्न है।
अब हम भिन्नों में परिवर्तन से संबंधित उदाहरण देखेंगे, लेकिन इससे पहले आइए समझे भिन्नों में परिवर्तन कैसे करते हैं। मान लीजिए हमने पांच चॉकलेट ली, हमें इन्हें तीन बराबर भागों में बांटना है। इसके लिए हम हर एक चॉकलेट को तीन बराबर हिस्सों में विभाजित करेंगे। अब हर एक चॉकलेट का एक हिस्सा एक भाग में रखकर सभी चॉकलेट के तीन बराबर भाग बना लेंगे। तो बताइए हर एक भाग में कितनी चॉकलेट आएगी? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। चूंकि हमने प्रत्येक चॉकलेट के तीन बराबर हिस्से किए, इसलिए हम हर यानी डिनोमिनेटर लिखेंगे तीन और हमने पांच हिस्से लिए, इसलिए अंश यानी न्यूमरेटर होगा पांच। इस तरह से हर एक भाग में पांच बटे तीन चॉकलेट आएगी। यह एक विषम भिन्न है। आइए इसका मिश्रित भिन्न में परिवर्तन करें। अगर हम इन पांच भागों में से तीन भाग लेकर इन्हें जोड़ते हैं तो हमें एक पूर्ण चॉकलेट मिलेगी। तो बताइए बची चॉकलेट के लिए भिन्न क्या होगी? चूंकि यहाँ तीन में से दो भाग बचे हैं, इसलिए भिन्न होगी दो बटे तीन। इस तरह से एक पूर्ण और दो बटे तीन चॉकलेट एक साथ एक सही दो बटे तीन इस प्रकार भी व्यक्त की जा सकती है। गणित में यह परिवर्तन करने के लिए हम अंश को हर से भाग देते हैं, यानी कि भिन्न पांच बटे तीन को विभाजन के रूप में व्यक्त करते हैं। फिर हम भाग देकर भागफल यानी कोशेंट और शेषफल यानी रिमाइंडर प्राप्त करते हैं और फिर मिश्रित भिन्न को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। इससे मिश्रित भिन्न प्राप्त होगी एक सही दो बटे तीन। इसी तरह अगर मिश्रित भिन्न एक सही दो बटे तीन का विषम भिन्न में परिवर्तन करना होगा तो यह हम कैसे करेंगे? जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ हर तीन है, इसलिए हम सभी पूर्ण चॉकलेट के तीन बराबर भाग बनाएंगे। यहाँ सभी भागों की गिनती है पांच और हर है तीन, इसलिए विषम भिन्न लिखी जाएगी पांच बटे तीन। गणित में यह परिवर्तन करने के लिए पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ एक को तीन से गुणा कर इसमें दो जोड़ने पर परिणाम पांच प्राप्त होगा, यानी कि पहले हम सभी लिए गए भागों की संख्या प्राप्त करते हैं और फिर परिणाम के नीचे एक पूर्ण को कितने भागों में विभाजित किया है इसकी संख्या हर के स्थान पर रखते हैं। इससे हमें भिन्न पांच बटे तीन प्राप्त होती है, जो एक विषम भिन्न है। इस प्रकार हम विषम भिन्न को मिश्रित भिन्न में और मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त कर सकते हैं।
अगला उदाहरण, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अगर 40 मीटर रस्सी के सात भाग बनाने हैं तो हर एक भाग की लंबाई 40 का सात से विभाजन की संक्रिया से प्राप्त की जा सकती है। इसी को हम भिन्न के रूप में व्यक्त करते हैं 40 बटे सात मीटर। इस तरह से पहला ऑप्शन सही है। 40 बटे सात मीटर यह लंबाई विषम भिन्न के रूप में व्यक्त की गई है। आइए इसे मिश्रित भिन्न के रूप में व्यक्त करें। मिश्रित भिन्न में व्यक्त करने के लिए हम अंश 40 को हर सात से भाग देते हैं, यानी कि 40 विभाजित सात के रूप में व्यक्त करते हैं। भाग देने पर भागफल पाँच मिलता है और शेषफल पाँच मिलता है और फिर हम मिश्रित भिन्न को इस प्रकार व्यक्त करते हैं। इस तरह से यह मिश्रित भिन्न होगी पाँच सही पाँच बटे सात, यानी कि दूसरा कथन भी सही है। आज हमने देखे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित उदाहरण। आज हम देखेंगे भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित मिथ्या धारणाएँ। मिथ्या धारणा एक, मोना और रीना भिन्नों यानी फ्रैक्शंस पर अपना होमवर्क कर रही है। उनको सात बटे चार को मिश्रित भिन्न यानी मिक्स्ड फ्रैक्शन में परिवर्तन करना था। सात बटे चार के मिश्रित भिन्न मोना ने तीन सही एक बटे चार और रीना ने एक सही तीन बटे चार लिखी। क्या आप बता सकते हैं किसने सही मिश्रित भिन्न लिखी? कई बार विषम भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन से मिश्रित भिन्न में परिवर्तन करते समय भागफल और शेषफल को भिन्न में सही प्रकार से व्यक्त नहीं किया जाता। जैसे सात बटे चार के लिए सात को चार से विभाजित किया जाता है, जिससे एक भागफल और तीन शेषफल प्राप्त किया जाता है। लेकिन मिश्रित भिन्न लिखते समय पूर्ण के स्थान पर शेषफल को लिखा जाता है और अंश के स्थान पर भागफल को लिखा जाता है। इससे गलत जवाब तीन सही एक बटे चार प्राप्त होता है, यानी कि मोना का जवाब गलत है। सही समझ यह है कि भागफल को पूर्ण के स्थान पर लिखा जाता है और शेषफल को अंश के स्थान पर। इस समझ से सही मिश्रित भिन्न हुई एक सही तीन बटे चार, यानी कि ऑप्शन दूसरा सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, किसी छड़ी के साथ बराबर भाग करने पर हर एक भाग की लंबाई दो सही तीन बटे सात इंच मिलती है। इस लंबाई का विषम भिन्न में परिवर्तन क्या होगा? मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में परिवर्तित करते समय कई बार पूर्ण को अंश के साथ गुणा कर प्राप्त होने वाला परिणाम अंश के स्थान पर लिखा जाता है। इससे छह बटे सात इंच यह गलत जवाब प्राप्त होता है। सही समझ यह है कि किसी भी मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त करना होगा तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ दो को सात से गुणा कर इसमें तीन जोड़ेंगे, इससे परिणाम सत्रह प्राप्त होगा। और फिर परिणाम के नीचे हर सात रखे तो विषम भिन्न सत्रह बटे सात इंच प्राप्त होती है, यानी कि सही जवाब है ऑप्शन दूसरा।
कई बार विषम भिन्न प्राप्त करने के लिए पूर्ण संख्या और अंश स्थान पर लिखी संख्या को एक साथ रख दिया जाता है। इस समझ से भी गलत जवाब ऑप्शन तीसरा, यानी तेईस बटे सात इंच प्राप्त होता है। मिथ्या धारणा तीन, समीर ने कागज़ से बने तीन वृत्त लिए और हर एक के आठ भाग किए। अगर समीर इनमें से ग्यारह भाग लेता है तो उसके द्वारा लिए गए भागों के लिए भिन्न क्या होगी? चूँकि समीर कागज़ से बने हर एक वृत्त के आठ भाग बनाता है, इसलिए कई बार यह समझ बन जाती है कि कुल भागों की संख्या 24 है। चूँकि कुल भागों की संख्या हर के स्थान पर लिखी जाती है, इसलिए भिन्न का हर 24 होगा, यह समझ बन जाती है। इसी प्रकार लिए गए भाग है ग्यारह, जो अंश के स्थान पर व्यक्त किए जाते हैं। इस तरह से दिए कथन के लिए भिन्न ग्यारह बटे चौबीस व्यक्त की जाती है। यह गलत समझ है। यहाँ गलती हुई है हर के सही अर्थ को समझने की। पूर्ण के जितने बराबर भाग किए जाते हैं, वह संख्या हर होती है। जैसे यहाँ एक वृत्त के आठ बराबर भाग बनाए हैं, इसलिए आठ यह संख्या हर होगी। समीर ने कागज़ के हर एक वृत्त को आठ बराबर भागों में विभाजित किया है, इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ एक पूर्ण बनता है आठ भागों से। कागज़ के वृत्त को विभाजित कर इनमें से समीर ने ग्यारह भाग लिए। इनमें से आठ भाग व्यवस्थित कर हम एक पूर्ण बना सकते हैं। अब बचे तीन भाग। क्या आप बता सकते हैं ये पूर्ण का कौन सा भाग है? ये पूर्ण का तीन बटे आठ भाग है। इस तरह से एक पूर्ण और पूर्ण का तीन बटे आठ भाग लिखकर भिन्न एक सही तीन बटे आठ व्यक्त करते हैं। यानी कि ऑप्शन दूसरा एक सही जवाब है। यह एक मिश्रित भिन्न है। आइए इसे विषम भिन्न में व्यक्त करें। किसी भी मिश्रित भिन्न को विषम भिन्न में व्यक्त करना होगा तो पहले हम पूर्ण संख्या को हर से गुणा कर अंश में जोड़ते हैं। जैसे यहाँ एक को आठ से गुणा कर इसमें तीन जोड़ेंगे। इससे परिणाम ग्यारह प्राप्त होगा और फिर परिणाम के नीचे हर आठ रखे तो विषम भिन्न ग्यारह बटे आठ प्राप्त होती है। इस तरह से अब आप समझ ही गए होंगे कि भिन्न के रूप में व्यक्त करने के लिए हर के स्थान पर किसी एक पूर्ण के सभी बराबर भागों की संख्या लिखी जाती है और अंश के स्थान पर लिए गए भागों की संख्या, यानी कि ऑप्शन तीसरा भी सही है। चूँकि ऑप्शन दूसरा और ऑप्शन तीसरा दोनों सही है, इसलिए हम जवाब देंगे ऑप्शन चार। इस प्रकार आज हमने देखी भिन्न के निम्नलिखित प्रकारों से संबंधित मिथ्या धारणाएँ।
कोरोना से डरे नहीं, एहतियात बरते। वैसे तो स्वच्छता और व्यक्तिगत साफ सफाई हर समय जरूरी है, लेकिन अभी कोरोना महामारी फैलने के दौर में यह एकदम आवश्यक हो गई है। बस यह जानने की जरूरत है कि साफ सफाई करने के दौरान आप किन बातों के प्रति विशेष तौर पर सजग रहें। आइए इसे बिंदुवार समझ लें। हाथ को अच्छी तरह से साबुन पानी या हैंड वॉश से कम से कम 20 सेकंड तक धोएं या अल्कोहल सैनिटाइजर से साफ करें। होटल या किसी कार्यालय में जाएं तो वहां उपलब्ध हैंड वॉशिंग प्रोटोकॉल के अनुसार अपने हाथों को साफ करें। कोरोना संक्रमित या कोरोना संदिग्ध व्यक्ति या खांस छींक रहे व्यक्ति से कम से कम एक मीटर की दूरी बनाए रखें। भीड़ भाड़ में मास्क लगाए रखें या मुंह नाक को ढक कर रखें। यदि घर में कोरोना संक्रमित व्यक्ति क्वारंटाइन में है तो उसके व्यक्तिगत उपयोग की चीजों जैसे बर्तन, ग्लास, कप, तौलिया, बिस्तर का इस्तेमाल न करें। फर्श और अन्य सतहों को घर में रोजाना प्रयोग किए जाने वाले ब्लीच घोल या फिनाइल से साफ करते रहें। शौचालय को भी घर में रोजाना प्रयोग किए जाने वाले ब्लीच घोल या फिनाइल से साफ करते रहें। ऑनलाइन सामान मंगाने पर डिलीवरी करने वाले व्यक्ति नियमित आने वाले घरेलू सामान जैसे दूध, अखबार इत्यादि के लिए सुरक्षात्मक तरीके अपनाएं। बस, ट्रेन, ऑटो, टैक्सी, दुकान के काउंटर के संपर्क में आने पर भी एहतियात बरतें। जनहित में जारी राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें टोल फ्री नंबर एक शून्य चार।
बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन। आज हम देखेंगे बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन यानी addition and subtraction of algebraic expressions. अब तक आपने समान व असमान पद यानी लाइक एंड अनलाइक टर्म्स को वर्गीकृत करना सीखा था। अब इन व्यंजकों को देखिए। क्या आप इन व्यंजकों का योग व व्यवकलन कर सकते हैं? पांच एक्स जमा सात और दो एक्स तीन पी जमा पांच और दो पी घटा तीन क्यू। इन व्यंजकों को समझने के लिए हमें बीजीय व्यंजकों के योग व व्यवकलन यानी addition and subtraction of algebraic expressions की समझ होनी चाहिए। अपने दैनिक जीवन में हम कई परिस्थितियों में व्यंजकों और अंकगणितीय संचालनों का प्रयोग करते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन किस प्रकार होता है। उदाहरण एक, अरुण के पिता की वर्तमान आयु उसकी आयु की दोगुनी है। यदि उसके दादाजी की आयु उसके पिताजी और उसकी आयु के योग से तीन वर्ष अधिक है तो अरुण के दादाजी की आयु कितनी होगी? मान लीजिए कि अरुण की आयु ए वर्ष है तो अरुण के पिता की आयु बराबर दो गुना ए बराबर दो ए। जैसा कि हम जानते हैं कि अरुण के दादाजी की आयु उसके पिताजी और उसकी आयु के योग से तीन वर्ष अधिक है तो दादाजी की आयु बराबर अरुण की आयु जमा अरुण के पिता की आयु जमा तीन बराबर ए जमा दो ए जमा तीन। इस व्यंजक में ए व दो ए समान पद है और तीन असमान पद है। अब यहाँ पर हम समान पदों का योग करेंगे, जिससे हमें तीन ए जमा तीन प्राप्त होगा, जो कि अरुण के दादाजी की आयु होगी। जैसा कि हमने पहले कुछ व्यंजक देखे थे, पांच एक्स जमा सात और दो एक्स, तीन पी जमा पांच क्यू और दो पी जमा तीन क्यू। चलिए अब इनका योग और व्यवकलन करके देखते हैं। पांच एक्स जमा सात और दो एक्स का योग, पांच एक्स जमा सात जमा दो एक्स। यहाँ पर पांच एक्स व दो एक्स समान पद हैं, अतः हम ये दोनों पदों को पुनर्व्यवस्थित करेंगे। पांच एक्स जमा दो एक्स जमा सात, यहाँ पर सात असमान पद है जिसका योग नहीं होगा, अतः समान पदों का योग करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर सात एक्स जमा सात। पांच एक्स जमा सात और दो एक्स का व्यवकलन पांच एक्स जमा सात घटा दो एक्स। यहाँ पर पांच एक्स व दो एक्स समान पद हैं, अतः हम ये दोनों पदों को पुनर्व्यवस्थित करेंगे। बराबर पांच एक्स घटा दो एक्स जमा सात। यहाँ पर सात असमान पद है जिसका व्यवकलन नहीं होगा, अतः इन समान पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर तीन एक्स जमा सात।
तीन पी जमा पाँच क्यू और दो पी घटा तीन क्यू का योग। तीन पी जमा पाँच क्यू जमा दो पी घटा तीन क्यू। यहाँ पर तीन पी व दो पी और पाँच क्यू व तीन क्यू समान पद हैं। अतः हम समान पदों को पुनर्व्यवस्थित करेंगे। तीन पी जमा दो पी जमा पाँच क्यू घटा तीन क्यू। इन समान पदों का योग करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर पाँच पी जमा दो क्यू। तीन पी जमा पाँच क्यू और दो पी घटा तीन क्यू का व्यवकलन। तीन पी जमा पाँच क्यू घटा दो पी घटा तीन क्यू। यहाँ हम पदों को कोष्ठक से बाहर लाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि व्यवकलन में कोष्ठक से बाहर आने पर पदों के चिन्ह बदल जाते हैं। अतः तीन पी जमा पाँच क्यू घटा दो पी जमा तीन क्यू। यहाँ पर तीन पी व दो पी और पाँच क्यू व तीन क्यू समान पद हैं। अतः हम समान पदों को पुनर्व्यवस्थित करेंगे। तीन पी घटा दो पी जमा पाँच क्यू जमा तीन क्यू। इन समान पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा बराबर एक पी जमा आठ क्यू। आज हमने देखा बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन, बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन। आज हम देखेंगे बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन यानी addition and subtraction of algebraic expressions के उदाहरण। अब तक हमने बीजीय व्यंजक को जोड़ना और घटाना यानी addition and subtraction of algebraic expressions के बारे में पढ़ा। आइए अब कुछ उदाहरणों की मदद से इसे और अच्छे से समझें। उदाहरण एक, निम्न व्यंजकों का व्यवकलन कीजिए। सात ए बी जमा पंद्रह एम एन और दो ए बी जमा आठ एम एन घटा तीन के। सात ए बी जमा पंद्रह एम एन घटा कोष्ठक दो ए बी जमा आठ एम एन घटा तीन के। अब कोष्ठक को हटाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि व्यवकलन में कोष्ठक से बाहर आने पर पदों के चिन्ह बदल जाते हैं। अतः सात ए बी जमा पंद्रह एम एन घटा दो ए बी घटा आठ एम एन जमा तीन के।
इन पदों को कोष्ठकों की सहायता से पुनर्व्यवस्थित यानी रीअरेंज करेंगे। यहाँ पर सात ए बी व दो ए बी और पंद्रह एम एन व आठ एम एन समान पद है, इसलिए हम समान पदों को एक साथ रखेंगे, जबकि तीन के असमान पद है, जिसे हम अन्य पदों के साथ नहीं जोड़ेंगे। सात ए बी घटा दो ए बी जमा पंद्रह एम एन घटा आठ एम एन जमा तीन के। इन समान पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा पांच ए बी जमा सात एम एन जमा तीन के। आइए अब इसे दूसरी विधि से हल करके देखते हैं। इस विधि में हम व्यंजकों को एक के नीचे एक करके इस प्रकार रखते हैं कि समान पद एक ही सीध में रहें। तो यहाँ हम सात ए बी के नीचे दो ए बी, पंद्रह एम एन के नीचे आठ एम एन और तीन के अलग रखेंगे क्योंकि ये असमान पद है। यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि नीचे वाले व्यंजक के चिन्ह विपरीत हो जाते हैं। तो दो ए बी हो जाएगा घटा दो ए बी, आठ एम एन हो जाएगा घटा आठ एम एन और घटा तीन के हो जाएगा जमा तीन के। अतः इन पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा पांच ए बी जमा सात एम एन जमा तीन के। तो आज हमने देखे बीजीय व्यंजकों का योग व व्यवकलन के उदाहरण। बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन। मिथ्या धारणाएं। आज हम देखेंगे बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन यानी addition and subtraction of algebraic expressions की मिथ्या धारणाएं। कुछ उदाहरणों से हमने बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन को अच्छे से जाना। अब चलिए इनसे जुड़ी कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करें। मिथ्या धारणा एक, दिए गए व्यंजकों को घटाइए। 21 डी की घात दो जमा पंद्रह ई और तीन डी की घात दो जमा चार ई जमा पांच पी बराबर इक्कीस डी की घात दो जमा पंद्रह ई घटा कोष्ठक तीन डी की घात दो जमा चार ई जमा पांच पी। अक्सर बच्चे यहाँ पर हल करने में पदों को कोष्ठक से बाहर लाने पर उनके चिन्ह नहीं बदलते, जो कि एक गलत समझ है। सही समझ ये है कि यदि कोष्ठक के बाहर व्यवकलन का चिन्ह हो तो कोष्ठक से बाहर आने पर अंदर के सभी चिन्ह बदल जाते हैं, परंतु यदि कोष्ठक से बाहर योग का चिन्ह है तो कोष्ठक के अंदर के चिन्ह नहीं बदलते। अब पदों को कोष्ठकों की सहायता से पुनर्व्यवस्थित यानी रीअरेंज करेंगे।
जिससे हमें मिलेगा कोष्ठक 21 डी की घात दो घटा तीन डी की घात दो जमा कोष्ठक पंद्रह ई घटा चार ई घटा पाँच पी बराबर अठारह डी की घात दो जमा ग्यारह ई घटा पाँच पी। मिथ्या धारणा दो। दिए गए व्यंजकों का व्यवकलन कीजिए। तीस पी क्यू जमा चौदह क्यू जमा बारह पी और इक्कीस पी क्यू घटा दस पी घटा अठारह क्यू। अक्सर बच्चे नीचे के पदों के चिन्ह बदलना भूल जाते हैं और समान पदों को एक सीध में नहीं रखते, जिससे उत्तर गलत हो जाता है। हम व्यंजकों को एक के नीचे एक इस प्रकार रखते हैं कि समान पद एक ही सीध में रहें। तो यहाँ हम 30 PQ के नीचे 21 PQ, 12 P के नीचे घटा 10 P और 14 Q के नीचे घटा 18 Q रखेंगे। यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि नीचे वाले व्यंजक के चिन्ह विपरीत हो जाते हैं। तो 21 PQ हो जाएगा घटा 21 PQ, घटा 10 P हो जाएगा जमा 10 P और घटा 18 Q हो जाएगा जमा 18 Q। अतः इन पदों का व्यवकलन करने पर हमें प्राप्त होगा 9 PQ जमा 22 P जमा 32 Q। आज हमने देखी बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन की मिथ्या धारणाएँ। आशा करते हैं इस वीडियो से आपकी कई मिथ्या धारणाएँ दूर हुई होंगी और बीजीय व्यंजकों के योग और व्यवकलन की अच्छी समझ बन गई होगी। धन्यवाद।
राजू जरा इधर आना।
चाचा प्रणाम।
प्रणाम। ये बताओ कि स्कूल से ड्रेस का पैसा मिला कि नहीं?
मिल गया, पिछले हफ्ता मिल गया।
और छात्रवृत्ति?
चाचा वो तो अब खाता में ही चला आता है।
अरे वाह, ये सब तो इसको खूब पता है, पर ये पता है तुम्हारा लड़का स्कूल में काका सीखता है? ये हंसने का नहीं, सोचने का वक्त है। सिर्फ बैट हाथ में दे देने से कोई सचिन नहीं बन जाता। उसी तरह ड्रेस सिलवाकर पहनाकर स्कूल भेज देने से पिंटू होनहार नहीं बन जाएगा। अब जरूरत है कि माता-पिता बच्चे स्कूल में क्या सीख रहे हैं उस पर ध्यान दें, तभी वक्त के साथ ये भी आगे बढ़ेंगे और हम भी।
चाचा हम तैयार हैं, क्या आप तैयार हैं?
क्या आप तैयार हैं?
आइए हम मिलकर अपने बच्चों के भविष्य को एक नई उड़ान दें। आज हम पूछेंगे तो कल ये सीखेंगे।
आज हम सीखेंगे घातांक के नियम। गणित एवं विज्ञान में अक्सर हमें घातांकों पर विभिन्न संक्रियाएँ करना आवश्यक हो जाता है। इन संक्रियाओं का सही परिणाम प्राप्त करने के लिए हमें घातांकों के नियमों को समझना आवश्यक है। पिछली कक्षा में हमने शून्यतर पूर्णांक यानी नॉन ज़ीरो इंटीजर ए और बी तथा पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स m और n के लिए निम्नलिखित नियम सीखे। जरा सोचिए, क्या यह नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका घातांक एक पूर्णांक यानी इंटीजर हो और आधार एक परिमेय संख्या हो? सोचिए सोचिए। चलिए पता करें। चलिए हम a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n इस नियम की बात करते हैं। मान लीजिए हम a का मान कोई परिमेय संख्या जैसे सात लेते हैं। M का मान पूर्णांक ऋण दो और n का मान पूर्णांक ऋण तीन लेते हैं तो बायां पक्ष बन जाएगा सात के ऊपर घात ऋण दो गुणा सात के ऊपर घात ऋण तीन और दायां पक्ष बन जाएगा सात के ऊपर घात ऋण दो धन ऋण तीन बराबर सात के ऊपर घात ऋण पाँच। चलिए पता करते हैं कि दोनों पक्षों का मान बराबर है या नहीं। हम सात के ऊपर घात ऋण दो को एक बटे सात के ऊपर घात दो यानी कि एक बटे सात गुणा सात लिख सकते हैं। इसी तरह सात के ऊपर घात ऋण तीन को एक बटे सात गुणा सात गुणा सात लिख सकते हैं। इन दोनों संख्याओं के गुणन को हम एक बटे सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। चूँकि हर के स्थान पर सात का स्वयं से पाँच बार गुणन हो रहा है, इसलिए हर के स्थान पर हम सात के ऊपर घात पाँच लिख सकते हैं, जिससे हमें संख्या प्राप्त होगी एक बटे सात के ऊपर घात पाँच। इसी को हम सात के ऊपर घात ऋण पाँच लिख सकते हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं, यह दोनों पक्षों का मान समान आ रहा है, अर्थात यह नियम पूर्णांक घातांकों के लिए भी सत्य है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n, यह नियम उन संख्याओं के लिए भी लागू होगा जिनका आधार परिमेय संख्या हो और घात एक पूर्णांक हो। यानी कि किसी भी परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m गुणा a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m धन n होता है।
अब चलिए a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n की बात करें। यहाँ अगर हम a बराबर सात, m बराबर ऋण दो और n बराबर ऋण तीन लेते हैं तो हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो विभाजित सात के ऊपर घात ऋण तीन बराबर सात के ऊपर घात ऋण दो ऋण ऋण तीन। चलिए ज्ञात करें कि यहाँ भी बायां पक्ष और दायां पक्ष बराबर है या नहीं। इसके लिए हम दोनों पक्षों को सरल करेंगे और प्राप्त परिणामों की तुलना करेंगे। दाएँ पक्ष को सरल करने पर हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो धन तीन बराबर सात के ऊपर घात एक। अब हम बाएँ पक्ष को सरल करेंगे। एक बटे सात के ऊपर घात दो विभाजित एक बटे सात के ऊपर घात तीन। क्या आप बता सकते हैं इस विभाजन को अब हम कैसे सरल करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए पता करें। क्या आपको याद है कि जब हम परिमेय संख्याओं का विभाजन करते हैं तो पहली संख्या को वैसा का वैसा रखते हैं, फिर विभाजन के चिन्ह को गुणन के चिन्ह से बदल देते हैं और दूसरी संख्या का व्युत्क्रम यानी रेसिप्रोकल लेते हैं। यहाँ एक बटे सात के ऊपर घात तीन का व्युत्क्रम होगा, सात के ऊपर घात तीन। इससे हमें प्राप्त होगा सात के ऊपर घात ऋण दो विभाजित सात के ऊपर घात ऋण तीन बराबर एक बटे सात के ऊपर घात दो गुणा सात के ऊपर घात तीन। चूँकि सात के ऊपर घात दो बराबर सात गुणा सात और सात के ऊपर घात तीन बराबर सात गुणा सात गुणा सात है, इसलिए हम हर से दो सात और अंश से दो सात काट लेंगे। इससे हमें परिणाम प्राप्त होगा सात के ऊपर घात एक, जो कि दाएँ पक्ष के बराबर है। यह भी यह सत्यापित होता है कि परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n, यह नियम सत्य है। अब चलिए a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम की बात करें। मान लीजिए हम a बराबर एक बटे दो लेते हैं, m बराबर ऋण एक लेते हैं और n बराबर दो लेते हैं। नियम के अंतर्गत हम लिख सकते हैं एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक के ऊपर घात दो बराबर एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक गुना दो। चलिए यहाँ पे दोनों पक्षों को सरल करें। बाएँ पक्ष को हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक का अर्थ है एक बटे दो का व्युत्क्रम जो है दो। इसलिए हम लिख सकते हैं एक बटे दो के ऊपर घात ऋण एक के ऊपर घात दो बराबर दो गुना दो बराबर चार। अब दाएँ पक्ष को सरल करें। चूँकि दोनों पक्ष बराबर हैं, इसलिए यह सत्यापित होता है कि परिमेय संख्या a और पूर्णांक m और n के लिए a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n है।
इसी तरह आप बचे नियमों की जांच कर सकते हैं। जांच करने पर आप पाएंगे कि सभी नियम उन संख्याओं के लिए भी सत्य है जिनके आधार परिमेय संख्या है और घात पूर्णांक है। इन सभी नियमों की जानकारी से हम घातांकों से संबंधित उदाहरणों को आसानी से हल कर सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्या ए बी और पूर्णांक एम एन के लिए ए के ऊपर घात m गुणा ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m धन n है। ए के ऊपर घात m विभाजित ए के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m ऋण n है। ए के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर ए के ऊपर घात m गुणा n है। ए के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर ए गुणा b के ऊपर घात m है। ए बटे बी के ऊपर घात m बराबर ए के ऊपर घात m बटे बी के ऊपर घात m है। ए के ऊपर घात शून्य बराबर एक है। आज हमने सीखे घातांक के नियम। आज हम देखेंगे घातांक के नियमों से जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण। सरल कीजिए पांच बटे छह के ऊपर घात ऋण बारह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह के ऊपर घात तीन। इसे सरल करने के लिए हमें घातांक के नियमों यानी लॉज ऑफ एक्सपोनेंट की समझ आवश्यक है। वीडियो रोककर इनका पुनः अवलोकन करें। यहाँ हम देखते हैं कि कोष्ठक में दो घातांकों का गुणन किया जा रहा है, जिनके आधार अलग-अलग है लेकिन घात समान है। इसे सरल करने के लिए बताइए हमें कौन से नियम का प्रयोग करना चाहिए। सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही, हम a के ऊपर घात m गुणा b के ऊपर घात m बराबर a गुणा b के ऊपर घात m इस नियम का उपयोग करेंगे। इस तरह से हम पाँच बटे छह के ऊपर घात ऋण बारह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह बराबर पाँच बटे छह गुणा चार बटे पंद्रह के ऊपर घात ऋण बारह लिख सकते हैं। अब अगर हम कोष्ठक में दिए गुणन को सरल करते हैं तो यहाँ हम पाँच से पंद्रह को विभाजित कर लेंगे, जिससे पंद्रह के स्थान पर हमें तीन यह संख्या प्राप्त होगी। इसी प्रकार हम चार और छह को उनके मस यानी एच सी एफ दो से विभाजित करेंगे तो हमें चार के स्थान पर दो और छह के स्थान पर तीन प्राप्त होंगे। फिर हम गुणन का परिणाम ज्ञात करेंगे। इसके लिए हम अंशों का गुणन करेंगे जो आएगा दो, और इसी तरह हम हरों का गुणन करेंगे जो आएगा नौ। इस तरह से गुणन का परिणाम आएगा दो बटे नौ। इस तरह से दिया सवाल बन जाएगा दो बटे नौ के ऊपर घात ऋण बारह के ऊपर घात तीन। क्या आप बता सकते हैं इसे हल करने के लिए हमें कौन से नियम का उपयोग करना होगा? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम का प्रयोग करेंगे। इसके प्रयोग से इस संख्या को हम दो बटे नौ के ऊपर घात तीन गुणा ऋण बारह लिख सकते हैं। चूँकि तीन गुणा ऋण बारह बराबर ऋण छत्तीस है, इसलिए दिए सवाल का परिणाम आएगा दो बटे नौ के ऊपर घात ऋण छत्तीस। इसी प्रकार नियमों के सही प्रयोग से आप कठिन सवालों को चुटकियों में हल कर सकते हैं। अगला उदाहरण, x का मान ज्ञात कीजिए ताकि ऋण सत्ताईस के ऊपर घात ऋण सात विभाजित नौ के ऊपर घात x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन हो। आपको यह ज़रूर पता होगा कि समीकरण यानी इक्वेशन में दोनों पक्षों का मान बराबर होता है। यहाँ किसी तरह अगर हम दोनों पक्षों के आधार समान कर ले तो हम दोनों ओर समान आधार वाली घातों की तुलना कर पाएँगे। इसी के साथ हम x का मान भी पता कर सकते हैं। चलिए इस तरीके से हल करें। जैसा कि आपको पता होगा, हम ऋण सत्ताईस को ऋण तीन गुणा ऋण तीन गुणा ऋण तीन लिख सकते हैं, जिसे हम घातांकीय रूप में ऋण तीन के ऊपर घात तीन लिखेंगे। इसी प्रकार पहली संख्या के समान आधार प्राप्त करने के लिए हम नौ को ऋण तीन गुणा ऋण तीन लिख सकते हैं, यानी कि ऋण तीन के ऊपर घात दो। ऋण तीन के ऊपर घात तीन के ऊपर घात ऋण सात विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो के ऊपर घात x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। यहाँ हम a के ऊपर घात m के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m गुणा n इस नियम का प्रयोग करेंगे। इससे हमें प्राप्त होगा ऋण तीन के ऊपर घात तीन गुणा ऋण सात विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो गुणा x ऋण छह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस विभाजित ऋण तीन के ऊपर घात दो एक्स ऋण बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। अब यहाँ हम देखते हैं कि सभी घातांकों के आधार समान हैं। बाएँ पक्ष को देखकर हम a के ऊपर घात m विभाजित a के ऊपर घात n बराबर a के ऊपर घात m ऋण n इस नियम का उपयोग कर सकते हैं। इससे हमें प्राप्त होगा ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस ऋण दो एक्स ऋण बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। ऋण तीन के ऊपर घात ऋण इक्कीस ऋण दो एक्स धन बारह बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन।
ऋण तीन के ऊपर घात ऋण नौ ऋण दो एक्स बराबर ऋण तीन के ऊपर घात तीन। चूँकि दोनों पक्षों का मान बराबर है और दोनों पक्षों में आधार भी समान है, अतः उनकी घातें भी समान होंगी। इसलिए हम कह सकते हैं कि ऋण नौ ऋण दो एक्स बराबर तीन, यानी कि ऋण दो एक्स बराबर तीन धन नौ बराबर बारह, यानी कि x बराबर बारह विभाजित ऋण दो बराबर ऋण छह, इसलिए यहाँ x का मान है ऋण छह। तो आज हमने देखे घातांक के नियमों से जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण।
हेलो इंडिया नमस्कार। पेरेंट्स के लिए बच्चों को अवार्ड्स मिलने की खुशी सबसे अधिक होती है और अगर ये अवार्ड्स ऐसे आइडिया इनोवेशन के लिए मिले जो दूसरों की जिंदगी को आसान बना दे तो ये और भी बढ़ जाती है। देश भर के हजारों बच्चे विज्ञान पर आधारित अपने आइडिया इनोवेशन के लिए पहचान और सम्मान पा रहे हैं और नए भारत के निर्माण का हिस्सा बन रहे हैं। आप भी छठी से दसवीं कक्षा में पढ़ रहे अपने बच्चों को डीएसटी और एनआईएफ द्वारा आयोजित इंस्पायर अवार्ड्स मानक में भाग लेने के लिए प्रेरित करें। अधिक जानकारी के लिए गूगल करें इंस्पायर अवार्ड्स मानक।
तो आशा करती हूँ बच्चों, आज के एपिसोड में आपने ज़रूर कुछ नया सीखा होगा। आप अपने विचार हमें स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर nine four three one zero four three five two seven या email ID B E P C D D program at Gmail dot com पर भेज सकते हैं। और हाँ, आप Mera Doordarshan Mera Vidyalay कार्यक्रम को कभी भी बिहार शिक्षा परियोजना परिषद के यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। इसके लिए सर्च करें BEPC Mera Doordarshan Mera Vidyalay और कार्यक्रम को देखें, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को नोट करें और क्वेश्चंस हल करें। इसके अलावा इसके सारे एपिसोड बिहार शिक्षा परियोजना परिषद की वेबसाइट पर डिजिटल लर्निंग सेक्शन में भी उपलब्ध है। विजिट करें www.bepcssa.in। और आपको तो पता ही है कि आप खुद से लिखी कविताएँ, कहानियाँ, पेंटिंग्स या इनके दो से तीन मिनट के वीडियो भी हमें स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर या ईमेल आईडी पर अपना नाम, कक्षा, विद्यालय का नाम, प्रखंड और ज़िले के नाम के साथ भेज सकते हैं। हम चुने गए एंट्रीज को आने वाले एपिसोड में प्रसारित भी करेंगे। तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। मिलते हैं अगले एपिसोड में। बाय बाय बच्चों।
सुनो घंटी बजी स्कूल की चलो स्कूल तुमको पुकारे।